हेलो फ्रेंड्स, मैं रितु भाटिया आ गई हूँ एक बहुत ही चटपटी सी यम्मी सी डिश लेकर। फ्रेंड्स आप लोग समझ गए होंगे आ, ये उत्तपम है फ्रेंड्स और आज ना इवनिंग टाइम में हमने उत्तपम बनाया था। आ, ये बहुत ही टेस्टी लगता है और ये बहुत जल्दी क्विक बन जाता है। ये कौन सा उत्तपम है? ये सूजी का उत्तपम है फ्रेंड्स। एक तो खाने में लाइट होता है और एक ये बहुत ही जल्दी बन जाता है। तो मैंने आज इसका आज ये बनाए थे तो मैंने भी सो मैंने सोचा ये रेसिपी भी आपके साथ शेयर करूँ। आ, तो देखिए कितना बढ़िया नरम नरम बना है, गरम गरम है इसलिए मैंने फोक से उठाया इसको फ्रेंड्स। आ, तो चलिए बिना देर करते हुए ना हम इसकी एक रेसिपी का आ, हम इस रेसिपी का प्रोसेस स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स। हाँ फ्रेंड्स मुझे बताइए कौन कौन है जो सूजी का दीवाना है। मैं तो सूजी की बहुत दीवानी हूँ, बहुत बड़ी फ़ैन हूँ। मुझे सूजी का हर नाश्ता अच्छा लगता है फ्रेंड्स, और ये टेस्टी भी होता है, हर तरह से बन जाता है। कभी पकोड़े बन जाते हैं सूजी के, कभी सूजी का चिल्ला बना लेती हूँ, और तो कभी उपमा बन जाता है। तो ये आज मैंने बनाए, चलिए इसका प्रोसेस चालू करें। आ, ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसके लिए ना एक बड़ी कटोरी भर सूजी ली है और एक बड़ा सा प्याज काट लिया फ्रेंड्स, बिग साइज़ का, बिल्कुल बारीक काट लिया। धनिया मिर्ची काटी, साथ में ना टमाटर एक लेकर उसके टुकड़े कर लिए छोटे छोटे। अभी क्या करना है, ये सूजी आ, को हमें ना ये दही जो है ना ये बहुत ही ज़रूरी है सूजी के लिए। एक कटोरी सूजी मैंने ली थी फ्रेंड्स और दो बड़े चम्मच दो बड़े चम्मच मैंने दही के इसमें मिक्स किए हैं। अभी इसको ना अच्छे से मिला देना है दही के साथ और थोड़ा सा पानी मिला करके ना हमें इसका एक बैटर बनाना है बढ़िया वाला। ये मैंने पानी मिला दिया है फ्रेंड्स, थोड़ा सा नमक डालेंगे, थोड़ी सी लाल मिर्च डालेंगे और ना थोड़ी सी हींग भी डालेंगे। हींग डाइजेशन के लिए अच्छी होती है ना, तो थोड़ी सी मैंने इसमें हींग भी मिलाई है फ्रेंड्स। और अब ये देखिए सूजी का बैटर बढ़िया बन गया है। आ, ये मैं थोड़ा ये देख थोड़ी देर दस मिनट मैंने इसको रेस्ट पे रख दिया था फ्रेंड्स, और ये देखिए कितना बढ़िया इसका बैटर बनकर तैयार हो गया है। अभी क्या करना है, तवा लेना है, उसमें डाल देना थोड़ा सा ऑयल। छोटी सी करछी में है ऑयल फ्रेंड्स, आपको ज़्यादा दिख रहा है लेकिन छोटी करछी है, इसमें डाल देना है। चारों तरफ से हमें तेल को फैला देना है और इसमें डालना है हमें बैटर जो हमने बनाया था। करछी की मदद से ना हमें बैटर डालना है, जितना बैटर हमें चाहिए ना हम उतना ही डालेंगे। छोटे छोटे से मैं बना रही हूँ, अभी इसको मैं फैला दूँगी तो बड़ा हो जाएगा। थोड़ा सा इसको ना हमें सब तरफ से ना फैला देना है फ्रेंड्स। बिल्कुल कॉफ़ी हाउस की स्टाइल में उत्तपम बना रही हूँ फ्रेंड्स। देखिएगा एंड तक देखिएगा, बहुत ही टेस्टी और यम्मी बने थे फ्रेंड्स। और बहुत ईजी रेसिपी रहती है। जो लोग weight loss करते हैं ना तो उनके लिए तो बहुत ही अच्छी रेसिपी है। अभी इसमें क्या करना है, हमें ऊपर से मिला देने हैं प्याज, जो और जो टमाटर हमने काटे थे वो डालेंगे, थोड़ा सा धनिया डालेंगे। हाँ, हरी मिर्ची मैं अपने में डालूँगी क्योंकि ना मेरे मम्मी पापा तो ये खाते नहीं मिर्च। तो इसको ना हमें क्या करना, हल्का हल्का प्रेस कर देना है इसी टाइम पे, क्योंकि अभी उसका बैटर कच्चा कच्चा ऊपर, तो इसके अंदर चले जाने चाहिए फ्रेंड्स। ऐसे हमें प्रेस करना हल्का हल्का, और बस नीचे थोड़ा सा ऑयल डालना है। और उस ऑयल को थोड़ा सा ऑयल डालेंगे फ्रेंड्स, जिससे नीचे से हमारा बैट जो बनाया है ना हमने अच्छे से फ्राई हो जाए। अभी इसको क्या करना है हमें थोड़ी देर बाद ही इसको निकाल लेना है फ्रेंड्स। और ये देखिए मैंने तेल डाल दिया है और ये देखिए बन गया है हमारा, नीचे से पक गया है, पूरा दिखाई दे रहा है। और अभी इसको हम पलट लेंगे। आ, ये देखिए फ्रेंड्स अभी मैं इसको पलट रही हूँ। वाह क्या बढ़िया बन गया, देख लीजिए फ्रेंड्स। थोड़ी सी मेहनत तो लगती है ना, थोड़ा टाइम लगता है, इसलिए ये मैंने पलट दिया है इसको। और दूसरी तरफ भी थोड़ा सा ऑयल डालेंगे और इसको पकाएंगे, जैसे हम पराठे शराठे पकाते हैं वैसे इसको भी पकाएंगे, बढ़िया हो जाएगा ये। ये देखिए फ्रेंड्स अभी ना इसको हमें पलट लेना है फ्रेंड्स, ये बन गया है नीचे से और बहुत ही अच्छा बनेगा फ्रेंड्स। देखिए मेरी गारंटी है इस बात की। ये देखिए अब मैं पलट रही हूँ, ये देखिए फ्रेंड्स लग रहा है ना आ, बिल्कुल कॉफ़ी हाउस वाला उत्तपम। वाह क्या बढ़िया बना है, मुंह में पानी आ गया ना। अभी हम इसको सर्व कर लेंगे। और ये देखिए मैंने सर्व कर लिया है। ऐसे ही मुझे हमें दूसरा भी उत्तपम बनाना है फ्रेंड्स। थोड़ा सा ऑयल डालना है और ऑयल डाल के उसके ऊपर हमें डाल देना है थोड़ा सा बैटर, और इसको भी हमें वैसे ही फैला देना है, बस जैसे पहले वाला फैलाया था। ये देखिए फ्रेंड्स मैंने फैला दिया है फ्रेंड्स। अब इसको हमें क्या करना है, जैसे प्याज डाले थे पहले वाले में वैसे इसमें भी प्याज डाल देनी है और टमाटर डाल देना है और धनिया डाल देना है, सेम तरीके से जैसे पहले वाला बनाया था। और इसमें तवे में कोई पानी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ती फ्रेंड्स, और कोई इसमें पोंछने की ज़रूरत नहीं, ये ऐसे भी चिपकेगा नहीं क्योंकि इसमें दही डाला हुआ हमने, दही का ही रोल होता है फ्रेंड्स। बस इसको भी पलट लेना है, बिल्कुल उत्तपम जैसा बना है फ्रेंड्स, देख लीजिए मस्त वाले उत्तपम बने हैं और बहुत ही टेस्टी और यम्मी होते हैं ये। शाम की चाय के लिए तो बहुत ही परफेक्ट है। कोई गेस्ट आपके घर में आ गया है तो उसके लिए कुछ बनाना है तो 20 मिनट लगते हैं बस, सूजी फूल जाती है और फ़ौरन बन जाते हैं। और अब हल्की फुल्की भूख हो ना, जैसे फैमिली में बच्चों को या बुज़ुर्ग लोग भी बहुत अच्छे से इसको एंजॉय करते हैं फ्रेंड्स। ये देखिए अभी मैंने ना इसको भी बना लिया है, थोड़ा सा इसको हमें दबा करके, ये देखिए फ्रेंड्स क्या बढ़िया उत्तपम बन गया है। ये मैं उत्तपम दूसरा भी निकाल लूँगी, पूरी तरह से परफेक्ट बन गया है। और ये मैंने इसमें लिया है दाल, ये मेरे दो उत्तपम बन गए हैं। और ये देखिए ये इसमें साथ में ना टमाटो सॉस लेंगे, हम इसको टमाटो सॉस के साथ ही इंजॉय करते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स टमाटो सॉस आ गई है और ये उत्तपम बन गए हैं, बढ़िया उत्तपम बने हैं, टेस्टी बने हैं। एक उत्तपम ही काफ़ी होता है। आ, ये आ, और अभी जो मैं बनाऊंगी ना, मैं अपने लिए हरी मिर्च वाला उत्तपम बनाऊंगी। बस इसमें थोड़ी सी मैं मिर्च डालूंगी और बस सेम प्रोसीजर रहेगा। ये देखिए फ्रेंड्स कितना बढ़िया बने हैं उत्तपम, दिख रहे हैं ना कितने टेस्टी हैं। बस अब मेरा भी बन गया, ये मैं आपको दिखा रही हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स इसमें हरी मिर्च डाली है मैंने और मैंने अपने लिए अलग से बनाया है। ये मैं हरी मिर्च लेना पसंद करती हूँ।
तो फ्रेंड्स बताइए आपको कैसा लग रहा है? अच्छा लगा है तो लाइक कर दीजिए, शेयर करिए अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ, और मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए। ओके, आ, वैसे तो मैं ये सब रेसिपीज़ लाती रहती हूँ, तो मिलते हैं नए वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। आ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय। ये देखिए मैं तोड़ के बता रही हूँ फ्रेंड्स, मुझसे टूट ही नहीं रहा, बहुत ही गर्म है। फोक की मदद से मैं तोड़ूंगी। देखिए अभी फोक की फोक की ज़रूरत पड़ने वाली मुझे, नहीं उठाया जा रहा। अभी मैं इसको आपको दिखाती हूँ कैसा बना, आप खुद ही समझ जाएंगे। हरी मिर्ची दिख रही है ना फ्रेंड्स, ये देखिए मैं फोक ले रही हूँ हाथ में, और ये देखिए कितना मस्त मुलायम उत्तपम बना है, बहुत ही टेस्टी बना है, बिल्कुल कॉफ़ी हाउस वाले, कॉफ़ी हाउस के जैसा। ये देखिए फ्रेंड्स, अच्छा लग रहा है ना, मुंह में पानी आ रहा होगा। ज़रूर ज़रूर बनाएंगे, जो लोग देख रहे हैं ना वो तो ज़रूर ट्राई करेंगे, मेरी हंड्रेड परसेंट गारंटी है। ओके फ्रेंड्स, तो अभी मैं इजाज़त चाहूँगी और एक नए वीडियो में आपसे मिलूँगी नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।